आज इसमें डिसकस करेंगे है अपनू Optical Optical Isomerism Optical Isomerism में इफ वन मोनोडेंटेट लिएंड होतो यह डाइडेंटेट लिएंड लिए निए डाइडेंटेट लिएंड लिए इसमेट्रिकल ओई शो करेंगे देखो फूर एक्जामपल यह मैटल है एम यह डाइडेंटेट लिएंड लिएंड लगा दिया हमने ए राइट यह सर बी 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 यह बटा अपने पास आप देखो यहाँ पर मिरर लगा दो तो इसकी मिरर इमेज बताओ नोन सुपर इंपोसिबल मिरर इमेज बनेगी न यहाँ आ जाएगा यह ए और यह आजाएंगे बी बी राइट यह सर तो बन डाइडेंटेट लिएंड होगा तो अब देखो उसके बाद टू डाइडेंटेट लिएंड सोंतो इफ टू डाइडेंटेड लिएंड्स बताओ बटाओ अप्टिकल आइसमेरिजम शो करेगा यह नहीं करेगा अगर दो डाइडेंटेड लिएंड है तो अले करें वह राइज़ चलके यह नहीं करेगा अधे पताने है जह इनकितै मिवल्यांगे यह अप्टिकल आइसमेरिजम शो नहीं करेगा अगर ऑंड़कर अगर प्रिजल राइट कि यह स्वार्ट राइट कि देखो कैसे की सिस के अंदर कैसे शो करेगा अब दोड आइटेंटेंट लिगेंड है अब अन्में एम यह ए यह एए बी बी अब इसकी मिरर इमेज बनाएंगे हम तो इसकी मिरर इमेज बनाएंगे तो हम एम ठीक बेटा अब यह देखो यहां पर ए और यह भी यहां पर क्या आ गया ए और यह आ जाएंगे बी बी तो बताओ दोनों इमेज इस नोन सुपर इंपोजिबल है या नहीं है यह था है ठीक है बेटा अब देखो अगर ट्रांस हो तो ट्रांस में सेम अपन ले रहें ट्रांस में यह आमने सामने हो गए यह बी बी तो तो इस विल नोट शो इसके अंदर बताओ क्या होगा ट्रांस में अब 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 ट्रांस के अंदर बताओ अगर अंसिमेट्रिकल हो तो शो कर सकता है तो यह कब शो नहीं करेगा वेंट्रिकल सिमेट्रिकल डाइडेंटेट हो इसमें उसके बाद थर्ड इस थ्री डाइडेंटेट लिगेंट्स देखो थ्री डाइडेंटेट लिगेंट्स में क्या होगा इसमें देखो यह ए ए शो करेंगा बटाई अब देखो इसकी मेरा रिमेज बनाते है अबन ए ए ए ए तो तीन डाइडेंटेट लिगेंड प्रेजेंट होगे देन इट विल शो वाई यह उप्टिकल इसमेरिजम शो करेगा बड़को एडाउट होते हैं किसी को अनौ और सुर देखो इसक्वार प्लेनर कंप्लेक्स इस नो इसमेरिजम बिकोस अप्रेजन अप्रेजम प्रेसंस अप्लेन अप्सिमेटरी ने ने और टेट्राइडल कॉम्लेक्सेस कोडिशन लुबर फोर में वा इसो करेंगे गोडिनेशन लुबर फोर में स्क्वार प्लैनर में इस ने करेंगे टेट्राइड्रल में जी आही नहीं हो रहा था तो टेट्राइड्रल कोडिनेशन नमबर फोर में तू केटेग्रीज आगी अपने पास अब देखो टेट्राइड्रल फोर में कैसे सोगरेगा देखो बटा एक कोई भी आपने टेट्राइड्रल कॉंप्लेक्स ले लेते हैं तो टेट्राइड्रल फोर एक्जामपल एम यह बैटल है राइट चारों अलग लग होंगे इसमें यह टेट्राइडल कॉंप्लेक्स तो इसकी मिरेर इमेज बनाएंगे तो कैसे बनेगा बदा बड़ा बी इधर आजाएगे देखो यहां क्या आजाएगा ए तो उपर ही रहेगा सेम यह का यह हो और यह हो जाएगा डी और यह क्या हो जाएगा इसमें बी और यह सी जैसे यह बोट थोड़ा सा तुम इधर शो कर रहे हो तो इसमें थोड़ा सा यह टिल्टेड शो करोगे ठीक है अब से चुअ नुट बात इस तो यह बोथ डीजर नोन सूपर इंपॉसिबल और लॉन् सूपर इंपॉसिबल होंगे तो क्या होंगे यह बैदो अलोर related नोन सुपर कुरें बॉसिबल मेंस आप्टिकली एक्टिव बोलो बटे क्लियर है या नी सब दो येस सर उसके बाद next is effective atomic number rule EN is effective atomic number rule EN तो देखो effective atomic number कैसे निकालते है बटा ये ये जैसे वर्नर्स थेयरी में आपने पड़ा EAN बराबर ये होता है number of valence electrons in CMI central metal iron के अंदर valence electrons ठीक है yes plus number of ligands into two no number of valence electrons in CMI plus number of electrons number of ligands number of electrons वो टू से तो फिर आलग formula बन जाएगा इसमें number of electrons donated by ligands और इसको एसे लिख सकते हैं और EAN equals to देखो जो भी इस atomic number है central atom का central atom जो भी है उसका atomic number ठीक है minus oxidation state of CMI central metal iron का oxidation state ठीक मैटा plus twice of उसका coordination number and this should be equal to ये किस के बराबर होना चीए ये nearest inert gas के बराबर तभी तो stable होगा देखो nearest inert gas कैसे जैसे आपने एक complex ले लिया CRNS3 all six three positive अब इसमें देखो chromium में central metal iron में कितने electron है बेटा देखो chromium में central metal iron में ये valence electron atomic number कितना हो गया atomic number chromium का 25 24 sorry 24 minus oxidation state plus 3 है तो minus 3 24 minus 3 21 yes sir plus 6 to 12 right coordination number 6 होगे है ने बेटाइस में तो बताव ये nearest noble gas configuration को follow कर रहे है इसका बताव EN rule को follow नहीं कर रहे है yes sir बोलो yes sir तो ये no not followed आप देखो जैसे carbonil नेलो tetra carbonil nickel ni co4 उसमें लगाओ ये EN rule लग रहे है नहीं and i co4 tetra carbonil nickel देखो nickel के atomic number कितना है बेटा 28 यहाँ पे central metal का oxidation state कितना है इसमें tetra carbonil nickel 0 yes right तो 28 28-0 plus coordination number 4 तो 4 to 8 4 into 2 तो बराबर 36 means 36 देखो EN rule is followed 36 nearest noble gas configuration है या नहीं है बेटा 36 nearest noble gas का इक तो atomic number है 36 किसका है है नहीं है नहीं आगर कर क्रिप्टोन का है तो इसके आप मतलब यहाँ पे follow हो रही है तो इससे क्या EN rule से हम सारी properties को explain महीं कर पाते है कि कौन इसके अंदर most of the complexes इसको follow ही नहीं करते है यह EN rule को तो उसके बाद हम explain करते है bonding bonding in coordination compounds coordination compounds में bonding किस तरीके से होगी तो जैसे Alfred Werner's theory ने बताया था कि एक तो जो coordinate bonds होगे उनकी fixed positions होगी space में और जो ionic bond होंगे उनकी fixed positions नहीं होंगी बताया था तो उसके अंदर मतलब limitations वर्नर्स theory की वर्नर्स theory ने क्या नहीं बताया कि आग यह theory पढ़ने की जरुरत पढ़ रही है उसने fixed positions तो बताई दी तो एक तो मतलब वर्नर्स ने यह नहीं बताया कि कोई भी directional properties of bond directional properties फिर कोई भी stability of complex complex की stability की बारे में भी नहीं बताया उसने कुछ भी ठीक है उसकी magnetic properties के बारे में भी कुछ नहीं बताया है complex properties के बारे में भी नहीं बताया है कि complex properties of some elements कुछ ही elements complex बनाते हैं ऐसा क्यों यह भी सब बरना दे color of compounds को भी color को limited थोड़ा बहुत ही मतलब applicable था इसने जो color properties को explain करी थी Werner's theory ने अब देको valence bond theory किसने दी थी बेटा falling very good valence bond theory given by given by linus falling यह first theory पढ़ेंगे अपन वी बी टी valence bond theory ठीक है तो valence bond theory क्या करता है मतलब यह explain करता है कि metal और ligand के बीच में bond किस तरीके से बनेगा explain the formation of bond between metal and ligand लेकिन यह भी मतलब 100% proper नहीं है पढ़ेंगे metal ligand bond metal ligand formation को explain करता है valence bond theory करता है तो इसकी कुछ assumptions है जैसे 11th में भी पढ़ी थी हमने इनकी chemical bonding में पढ़ी थी न assumptions yes sir उनसे कुछ assumptions से different होंगे इसके अंदर तो देखो valence bond theory बताओ कुछ assumptions बताओ जो याद हो तुमारे को मेटा सबसे पहले तो यह कहता है कि coordinate bond बनेगा यह coordinate bond कब बनेगा coordinate bond is found well ligand ligand donates its loan pair to cmi ligand अपनी loan pair को या negative charge को किसको donate करेगा बटा cmi में sentiment line के अंदर ठीक है बोलो अब देखो जितने number of coordinate bonds मनेंगे number of coordinate bonds formed is equal to the number of coordinate bonds जो बनेंगे number of coordinate bonds formed is equal to the number of vacant orbitals या coordinate bonds formed should contain same number of vacant orbitals मतलग जितने cmi के साथ coordinate bond बनेंगे इतने उसके अंदर क्या होने चीए बटा vacant orbitals ठीक है अब देखो एक थर्ड जो postulate है वो बिलकुल मतलब थोड़ा आजीब सा है कि sometimes इलेक्ट्रोंस इलेक्ट्रोंस इन N-1D पेर अप कई बार तो पेर अप हो जाएंगे and sometimes रिमेन अनपेर्ड तो बताओ अपन तो ऐसे नहीं पता लगा सकते ने बटा कब तो पेर अप बन जाएगे और कब अनपेर्ड रहेंगे तो मतरब उसी के हिसाब से फिर और्बिटल्स की पता चलेगा कि कौन से और्बिटल्स पार्टिसपेट करेंगे बॉंडिंग के अंदर येस तो इसके अंदर formation of metal ligand bond formation of metal ligand bond जो metal ligand bond बनेगा formation of metal ligand bond क्या करेगा it shows the directional nature यह उनके directional nature को बताएगा कि space में कैसे directed होंगे bonds जो vernis therene नहीं बताए था तो मतलब यह hybridization भी बताएगा न it explains the hybridization of the orbitals right yes sir जोज़के बताएगा अब उसके बिश्चाइब आपके मतलब हम magnetic properties को भी explain कर सकते electrons के अन्पइड electrons के भी आपके magnetic properties as magnetic moment निकाला था नपने deep block elements में कैसे निकाला हैं मेंगेटिक मुबराबर अंडर रूट ऑफ एन प्लस टू बी अम बोर मेंगेटोन राइट इस से निगाल सकते हैं इसकी मेगेटिक प्रोपरटीज प्रोपर्टी मतलब जितना ही ज्यादा पैरा मेग्नेटिक होगा है इतना ही होगा उसका प्र उसके बाद यह एक्सपेन करता है इन आइबडाइजेशन को देखो कैसे जैसे मानलो कोडिनेशन नंबर फोर है तो coordination number 4 में दो type की hybridization possible है वेटा एक तो है SP3 और एक है DSP2 तो SP3 में shape कैसी बनेगी, tetradral और DSP2 में square planar उसके बाद coordination number 5 हो तो वैसे इसका example नहीं आया होगा तुमारे पास अभी तक देखो वैसे याद गरो FECO5 पेंटा कार्बोनिल निकल यह पेंटा कार्बोनिल आयरन FECO5 तो इसके अंदर shape कैसी होती है coordination number 5 में trigonal pyramidal trigonal pyramidal यह bipyramidal यह bipyramidal PCL5 के जैसे होंगे त्राइगूनल बाइप्रामिडल यह स्राइबडाइजेशन होगी उसमें SP3D उसके बाद जैसे एक postulate लिखा था कि सम्टाइम्स देखो D को तुमने पहले नहीं पढ़ा होगा न chemical bonding के अंदर इसी में पढ़ रहे हैं जैसे DSP2 आया है पहली बार coordination number 6 तो coordination number 6 में 2 hybridization होगी बेटा D2 SP3 या SP3D2 D2 SP3 और SP3 D2 तो दोनों के अंदर कैसी सेफ होगी इनके अंदर octohedral octohedral तो ऐसे explain करेंगे हम balance board theory के according compounds को अब देखो पैटा एक मैं तुमारे को एक series बता रहा हूँ कि series है spectrochemical series अब वो spectrochemical series है वो बताती है crystal field theory कोन explain करता है उसको crystal field theory तो देखो तुम crystal field theory का concept इसमें लगा लो तुमारे किसी को क्या पता कि how you have answered this question देखो जैसे इसमें एक postulate बोला कि sometimes the electrons paired up and sometimes electron remains unpaired तो बता ये contradictory सी बात होगी न अपने को कैसे पता चलेगा कि कप pair up होगी या कप pair up नहीं होगी राइख नहीं होगी राइख लेकिन बेटा इसमें ये नहीं बताऊगी कि तुम ये कर बोलो कभी सर कि स्पेक्ट्रो केमिकल सीरीज की अकोर्डिंग बता रहे हैं क्योंकि स्पेक्ट्रो केमिकल सीरीज इसके अजंप्शन में कहीं भी आई है लाँ तेको इस्पेक्ट्रो केमिकल सीरीज क्या होती है अगर तुम बिल्कुल फास्ट याद रखनी है तो देखो ऐसे याद रखो ऐसे बोलो CO, CN, NO2, EN, Ammonia अरे बोलो CO, CN NO2, EN, Ammonia यह सारे strong field ligands है देखो CO CN- NO2 NO2, NO2- मतलब माइनस ही होगा NO2 की उपर चार्च CO, CN, NO2 फिर मैंने क्या बोला EN, Ammonia ऐसे flow में याद रखो CO, CN, NO2, EN, Ammonia यह strong field complexes है अब इन strong field complexes के बाद जैसे एक बड़ा complex लिखवाया था हमने EDTA4- Ethylene, Diamine, Tetra Acetate यह भी strong field होता है nitrogen as a donor spectrum NCS, Isothiocyanate यह भी strong field होता है उसके बाद आता है अपने पास water तो water से जो भी यह पहले वाले हैं सारे यह कैसे field ligand fields है strong field strong field तो ऐसे याद रखो अभी तो तुमारे को इतना सा concept याद रखो कि strong field ligand sparing करवा देंगे yes strong field ligand sparing करवा देंगे और weak field ligand sparing नहीं करवाएंगे आप देखो उसके बाद ऐसे याद रखो oxide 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 hydroxy oxalato देखो oxide hydroxy oxalato एक साथ आ रहे हैं यह ना yes oxide hydroxy oxalato oxide oxide सबसे ज़्याद है फिर उसके बाद hydroxy oxide oxalato फिर hydroxy होता है पेटर इसको एक बाद चेक कर लेना आप इन दोनों की position को ठीक है series के अंदर उसके बाद fluorine एफ माइनस NO3 CL माइनस सलफाइड BR माइनस I माइनस यह सारे water के जो बाद है यह weak field ligands हैं तो weak field ligands के case में pairing नहीं हो पाएगी और strong field ligands के case में pairing हो जाएगी हो जाएगी हो जाएगी अब देखो कैसे यह सबसे पहले जैसे मान लो एक तुमने एक्जामपल ले लिया सीओ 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 अब देखो इसमें oxygen state पता लग रहा है इसका आपको क्या है कि बोलो बेटा कि अब प्लस त्री हो जाएगा देखो प्लस त्री oxygen state हो गया इसका तो ground state configuration को बाल्ट की कितनी होगी बेटा आउटरमोस्ट यह होती है 3D7 4S2 राइट तो excited state क्या होगी 3D6 4S0 आप देखो यह हमने excited state configuration बना ली देखो 3D6 तो 3D6 के लिए यह configuration इस राइट और रों राइट तो यह है 3D उसके बाद यह 4S 4S के बाद कौन सा होगा 4P आप देखो concept को क्या यूज करना है तुम उपर वाले को देखो इसमें ammonia अमोनिया लिगेंड है तो ammonia strong feelings बेटा तो पेरिंग करवाद है या निए electrons की तो देखो यह जो वाड़ा है यो इनकी पेर बन जाएंगी यहां पे तो इनकी पेर बनेंगी तो कि या बनगे आपने पास यह बनगे दो खाली हो गए इस आप देखो इनके बगल में लिगेंड्स कितने है इस तो six लिगेंड्स अपनी six loan पे डोनेट कर देंगे यहां पे देखो एक अमोनिया ने अपनी लोन पे डोनेट करी ऐसे ऐसे 6 ammonia donate करेंगे नहीं करेंगे बटा तो बताओ इसमें देखो hybridization क्या हुई d2 sp3 very good d2 sp3 d2 sp3 होगी इसमें hybridization बोलो clear है नहीं बात तो d2 sp3 hybridization देखके तुम बता सकते हो save कैसी होगी इसकी unpaid electrons इसमें 0 है तो इसका nature कैसा होगा magnetic nature diamagnetic होगा अब देखो जैसे यह जो orbital थे यह तो थे 3d और इसके आगे 4d होगे नहीं होगे तो इसमें अंदर वाले जो orbital अगर participant कर रहें hybridization में तो उसको हम बोलते है inner orbital complex क्या बोलेगे उसको इनर-orbital complex इनर-orbital complex ठीक है और देखो spin total spin zero है तो यहां पर क्या कहेंगे इसको low spin एक electron में भी low spin इबोलेंगे और अब देखो next NICL for two minus इसमें बताओ आप लोग क्या कुरेंगे बेटा CL weak field लिगेंड है ना अब निकल का oxidation state plus two है तो यहां पर देखो इसकी ground state configuration लिखलो सबसे पहले इसकी ground state configuration कितनी है 3-d8-4-s-2 राइट इसका excited state क्या बनेगा इसका 3-d8-4-s 0 weak field लिगेंड है तो weak field लिगेंड है तो electrons की pairing बनेगी इसमें नो सेर्क तो यह दो इलेक्ट्रोन इसमें अन्पेड रहेगे अब देखो एनाइनिक लिगेंड है कितने इसके बगल में चार तो कौन सी hybridization होगी इसके अंदर यह outer orbitals participate करेंगे hybridization में SP3 हो जाएगे SP3 यहाँ पर एक CL- ऐसे अपनी लोन पे डोनेट करेंगा ऐसे सारो में डोनेट कर देंगे CL- माइनस अपनी इसके बाद और बातें बोलो इसके बारें क्या बोल सकते हो क्या जाए foremost ौकसर यह अई फट्र मागें आर स्थैप ऐस स्थैप्रवी इसर स्थैप्र आला म rods अंग्यट पाल्ष 돼ट्र यह लग्र्द संग्र्ट में ही व्रट्र अुर्ट आट्रहिश्ऺडोड यह मैं व्रष मैं इसके श्यल सराथ सराथ सबस्के बटा यस सरा यस सरा देखो उसके बाद जैसे नीटरल लिगेंड लेले तेक नि-C-O-4 निकल काई अब बताओ सी ओ स्ट्रॉंग फिलिगेंड है वीक फिलिगेंड है स्ट्रॉंग फिलिगेंड पेरिंग करा देगा येस स्टेट यहां पर निकल का जीरो है तो 3D8, 4S2 राइट येस स्टॉ अब देखो ये तो 3D8 हो गया 3D उसके बाद 4S तो स्ट्रॉंग फिलिगेंड 4S में भी दो है 4S के बाद 4P तो स्ट्रॉंग फिलिगेंड क्या करेगा बैटा ये जो 4S आई एनर्जी और्बिटल पे जो इलेक्ट्रोंस है इनको भी लो एनर्जी मिला देगा पेरिंग करवादे हैं इनकी यहां पे यह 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 सर्व इनकी पेरिंग वने के बाद अपने पास we will get D fully filled right यह सर्व बताओ आपड़ीजिशन देखो C में कार्बोनिल के उपर एक लोन पेर होती है SP3 इसमें IP3, not least two, isีán dripping. SP3, इसस पीर्व, करिकी नेच्यर चीज बतल實 द्राइएंगी. जुदेज? येशन ओर्णिटीछन और ऑ诈 सदिल, याच्सिह करीच Lessonsली , इसमेर जाएंगी टेट्राइड्रल बोलो पेटे क्लियर एंड येस येस अब देखो एनाई का ही ओर लेते हैं देखो एनाई सी एन ओल फोर टू नेगेटिव देखो इसकी प्लस टू अक्डेशन स्टेट ए निकल का भी इसमें ग्राउंड स्टेट होगी इसकी थ्री देट ओर फोरेस्टू एक्साइटेड इस्टेट वन की अपने पास 3D 840 आप देखो उपर वाले में जो एनाई सी एल फोर था उसमें वीक फिल्ल लिगेंड था तो इस त्री डी एट फोरेस्ट जी रो तो इस स्ट्रोंग फिल्ल लिगेंड है साइना इड इसमें यस्ट यस्ट तो इस पेरिंग करादेगा यस्ट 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 यहों गया आपका 3D एक्ट अब इसको इसमें ले जाएगा यहां पर पेरिंग बनेगी तो क्या बन जाएगा नेक्स्ट अपना इसको देगो दीट टू आस्पी थ्री डीयेस इस नी सॉरी शोरी येस डीयेस बीटेस्ट यहां पे पेर बन जाएगी न इसकी येस येस-ट इस इसके पेर बनने के बाद वी विल गेट देखो चार कोंपलेक्स है तो दी चार लिगेंड से तो डी एस पीटू कैसी सेप होगी इसमें स्क्वेर प्लेनर आउटर ओर्बिटल कोंपलेक्स है या इनर आउटर कैसे बेटा डी अंदर वाला काम में आ रहा है देखो यह 3ड है आउटर तो फोर है यह इनर ओर्बिटल कोंपलेक्स और बताओ डायमेगनेटिक लोस्पिन डायमेगनेटिक लोस्पिन राइट यह सूर यह सूर उसके बाद देखो और काफी सारे एक्जांपल से बेटा आपको प्रेक्टिस का भी है कि एक exceptional example आएगा उसमें को सी यू एनस त्री इसमें आप कुछ सोचोगे उससे अलग आएगा सी यू एनस त्री ओल फॉर तू पॉजिटिव ठीक है प्लस त्री इसमें कॉपर का उक्टिशन स्टेट क्या हुआ प्लस तू यस यस तो इसके गांट स्टेट एक्साइटेड इस्टेट होगी 3D9 4S1 राइट यह 4S0 ठीक है बटा अब देखो इसमें क्या होगा कि आप इसाब से एक एक एलेक्ट्रोन अनपेड बचिए आपका इसमें येस तो एक एलेक्ट्रोन पेर में कनवर्ट हो सकता है कभी भी नू सेर टो अब इसका पेर में कनवर्ट नहीं हो सकता तो तुम्हारे अकोर्डिं आंसर क्या आना चाहिए इसका SP3 येस सर ओनू ये शुट लेकिन क्या होता है ये जो एक electron है ये strong found ligand ये इसको high energy orbital में excite करवा देता है ये अपने पास 3d ये 4s और ये 4p तो high energy orbital में excite करवाईगा तो क्या ben जाएगा है एक खाली होगे पटा inner energy orbital यह 4S और यह high energy orbital में आगे एक लेक्ट्रोड 4P में आप देखो इसमें hybridization क्या होगी बताओ DSP2 देखो जो सोचोगी answer तो SP3 आना चाहिए था लेकिन answer क्या आएगा इसका DSP2 para और die para para magnetic inner orbital complex outer outer inner safe कैसी होगी इसमें square planar square planar इसको red से mark कर देते हैं थोड़ा से red से अलग से exceptional example है यह ध्यान रखना है yes ठीक बेटा yes तो ऐसे कर लोगा या नहीं में और आपको example से लिख देता हूं कुछ that you have to practice और देखो बहुत सारे complex example लिखने की जरुरत नहीं है example आपको NCRT में मिल जाएंगे नोमन क्लेशर जो भी किया है उनकी सब कर सकते है yes बेटा जिनका भी नोमन क्लेशर किया है उनका कर सकते हो नहीं कर सकते है yes yes example लिखो या देख लोगे कर लेंगे वहां पर जो भी बुक में से जो भी एक्जाम्पल है उनका बणा केट सबका चेक कर सकते हो जिसमें भी तुमारे को कोई डाउट आती है तो बता दे रहा है यह सूर यह सूर उसके बाद देखो इसकी लिमिटेशन्स एक तो दिस इनोल्स लार्ज नम्बर ओ अजम्प्शन्स दिस थेओरी लार्ज नम्बर ओ अजम्प्शन्स उत्ती मेटा इस थेओरी के इंदर ठीक है यह सुर नोन कौनितेवि नोक्तितितेटिब इंतर इंतर आी विल्डी ізयंधर नोक्तीतितिव इंतरपेशन्स उत्ê outra tua यहylिंदर उनकी quantity के बारे में explain नहीं कर पाती color के बारे में बताया है इसने color का नाम लिलिया color of the complexes एक उसमें हमने लिख्की थी limitation stability के बारे में बात की stability of complex right अब देखो बेटा हमने ये सारे questions जब कर पाये जब मैंने तुमारे को spectrochemical series बता दी yes लेकिन इस theory ने थोड़ी बताई दी वो दो बेटा आपने questions करने के लिए कर ली तो मतलब unable to distinguish between strong and weak-filled unable to distinguish between strong and weak-filled ligands उनके बारे में distinguish नहीं किया पेटाई इस थे औरी ने ये जब कर दो प्रहिए ये जब कर दो कि ये ती स्किल लिमिटेशन्स ओफ वेलेंस बोल्ड थेटी थेखेंगे एक इस में वह तुमारे को एक एक एक्जामपल वह बताऊं ते जो SP3D वाला FECO5 देख उसमें क्योंकि उसमें लिमिटेड एक्जामपल ये बहुत कम आएंगे उसमें FECO5 देख स्ट्रोंग फिल्ल लिगेंड है तो इसकी सीधी बता दो आयरन की ग्राउंड स्टेट कोंफिगरेशन 3D6 4S2 तो 3D6 4S2 के अंदर बताओ वेटा क्या होगा इसमें पेरिंग करवा देगा या नहीं करवाए गई करवादेगा बताओ क्या बनेगा फिर इसमें पेरिंग करवा देगा देगो डिमें 6 तो 6 है तो 4 अंपेड बचके चार अंपेड में 2 दोब पेर बन सकती है तो तो उस में इस दो फ़ली में से कि ऐसे बना सकते है नहीं कि यह और यह एस और यह पीटरी तो पांच कोडिनेट बोन बने इसमें कितने खाली चीए तुमारे को पांच तो देको पांच होगे एस पित्री यह तो वह थोड़ी पांच सब्सक्राइब को प्लेक्स के अंदर इसको एप्लाई कर सकते हैं इस वसके बाद नेक्स इस ट्रिस्टल फील्ड थेओरी जो और एक्जामपल्स करें ठीक है कर लोगे तो कर लेगे क्लास में कर वादेंगे फिर और डिस्कस कुछ क्रिस्टल फील्ड क्योरी क्रिस्टल फील्ड क्योरी किस ने दी थी एंस बैथे एंड जोन वाद वेलेक्ट एंस बैथे एंड जोन वाद वेलेक्ट एंस बैथे और जोन वाल वैलेक लेती थी ये crystal field theory तो जो valence bond theory की जो limitations है उनको explain करने के लिए दी गई होगी crystal field theory येस बोलो तो ये जो crystal field theory है एक तो उसमें देखो ये आपने पढ़ा कि बहुत सारी assumptions involve करती है ये जैसे metal ligand theory क्या कहती है metal ligand theory ये metal ligand के बारे में complex theory क्या कहती है कि ML bond जो है ML bond special kind of coordinate bond है तो coordinate bond है तो covalent bond हो गई मैटल और ligand के बीच में covalent bond होगा या नहीं होगा लेकिन ये theory ऐसे assume नहीं करती ये crystal field theory क्या करती है assume but according to CFT CFT assume करती है कि metal और ligand के बीच में जो interactions है वो electrostatic interactions है तो देखो एक अग बात तुमारे दिमाग में आ जानी चाहिए कि 100% इसका मतलब कोई भी theory सही नहीं है इसमें क्योंकि जब हम coordinate chemistry पढ़ रहे हैं तो covalent bond तो बनता ही बनता है metal और ligand के बीच में ये सर्व समझ गए ये सर्व तो ये इसके theory के according ये theory क्या करती है कि according to CFT इसको short form में crystal field theory को CFT लिखेंगे तो according to CFT, CFT के according जो ये ligands है ligands को ligands को negative point charges मानता है क्योंकि metal में तो positive charge होगा ना metal के अंतर तो वो electron lose करेगा yes sir बोलो फिर ये कहती है कि मतलब जो ligands है वो ligands metal के चारों तरफ ऐसे मतलब अरेंज होगे कि जहाँ पर मतलब repulsions तो minimum हो जाए retractions maximum हो जाए ligands arrange in such a way such that repulsions less and attractions repulsions कम हो जाए और attractions जाता हो जाए राइट yes sir समझके बटा yes sir अब देखो ये कैसे explain करता इसको ये है बटा यहां पे metal और यह यहां पे क्या आया इसके पास ligand ligand repulsions की वजए से electron repulsions की वजए से जो degeneracy होगी orbitals की degeneracy degeneracy will be changed degeneracy change होगी या नहीं होगी repulsions की वजए से नहीं होगी yes sir बनो yes sir तो मतलब जो degeneracy change होगी तो hence यह विल नोट रिमेंड करेगा कि लिगेंड किस तरीके से अप्रोच कर रहा है अब देखो इसके अंदर मेन अपन पढ़ते हैं complexes, उनको कितने complexes पढ़ते हैं, दो, एक तो coordination number, eight, ये सोरी, six, six के अंदर कौनसी सेप होगी, octahedral, and another one is coordination number four, तो इसमें दो सेप होगी, tetra, और, square planar, square planar, ठीक है, अब देखो, d orbitals, पांच degenerate orbitals, ये बना लिया है, अपन ने, देखो, इसको x और y के बीच में, अगर लोब लाई करना है, तो कौनसे orbitals बोलेंगे मिनको, dxy, yz के बीच में, अगर, lobs लाई करना है, और orbitals के, d yz, d, और zx के बीच में, लाई करना है, तो, d zx, right, yes, और dxy, d yz, d zx, और अगर, axis के उपर लाई करें, x और y के उपर, तो इसको अपन बोलते हैं, d x square dash, y square, y square, और z के उपर लाई करें तो, z के उपर बना देते हैं, ऐसे इसको z मानते हैं, इसके बीच में यह ring, double, तो d z square, आप देखो, जैसे पहले लेते हैं, अपन ओक्टाएडरल कॉंप्लेक्स के इंदर, octa-adral splitting, जब ligand approach करेगा, तो अप्रोच करेगा तो ligand के इंदर, जो d orbitals में, electrons हैं, उनके साथ, और ligand के electron, electron के बीच में, क्या होगा, repulsions होंगे, repulsions की वजए से, जो d orbitals के energy है, वो d orbitals के energy सेम रहेगी, नो सुर, d orbitals के energy सेम नहीं रहेगी, तो क्या होगा, वो अलग-अलग energy sets के अंदर, split हो जाएगे, देखो, जैसे ये 5 d, ये इनकी ground state energy थे बीचा, पांच degenerate orbitals, पांच, अब ligands ने, ये मतलब, किसके हैं, free ion के, आप जब ligands ने approach करना शुरू किया, तो ligands ने approach करना शुरू किया, तो repulsions बढ़ेंगे, repulsions बढ़ेंगे, तो इनकी energy बढ़ जाएगी, ये कब होगा, when ligand approaches, जब ligand approach करेगा, ये इनका energy का order मान लो, तो जब ligand approach करेगा, तो ऐसा बन जाएगा, अब ऐसा बनने के बाद, यहाँ पे जो average energy है, d orbitals की, ये कब होगी, ये, this is the average energy, in, spherical crystal field, crystal field मतलब जब complex बन रहा है, right, उसके बाद इनकी जब energy बढ़ेगी, तो इनकी ये होगी, average energy, ठीक है, ये जो mean value होती है, इन orbitals की, यहाँ पे d orbitals की average energy को हम क्या मानते, जीरो, उसको बोलते हैं, berry center, berry center मतलब जहाँ पे अपनी average energy क्या होगी, जीरो मान ली, अब इसके respect में, देखो, इसमें ये दो set में split करेंगे, तो octa-edal complexes में जो ligands होते हैं, वो approach करते हैं, along the axis, कैसे approach करते हैं, along the axis, this, देखो, इसको थोड़ा अपने को निच्चे बनाना पड़े गए, या विन की average energy, in spherical crystal field, तो देखो, axis के along, किस-किस के orbitals के lobe आ रहे हैं, बेटा, देखो, तीन और, दो orbitals के lobe आ रहे थे, dx square dash y square और dz square के, तो उनकी energy, जो high energy sets होंगे, उनको बोलेंगे, हम e g, और low energy sets को क्या बोलेंगे, T2G, और इनके बीच में जो energy difference होगा, दोनो energy sets के, उसको बोलेंगे, delta O, this is CFSC, crystal field splitting energy, क्या बोलेंगे इसको, crystal field splitting energy, crystal field splitting energy, and in octahedral complexes, ligands approaches, along the axis, तो axis के along approach करेगा, तो repulsion सबसे जाता किस में होँगे, बताओ, बताओ बिटा, अरे, देखो, D में जिनके अभी उपर बनाएं तो थे आपन नहीं, वो इसलिए बनाएं जिनके लोब, जिनके लोब axis के उपर लाई कर रहे हैं, तो लोब axis के उपर किसके लाई कर रहे हैं, देखो, D x square dash y square d x square d x square dash y square के लोब्स लाई कर रहे हैं, देखो, देखो, दिख रहे हैं यह दोनों लास्ट वाले, तो इसके अंतर देखो, अगर जब direction of approach of ligand, ligand या तो यह approach करें या इनके along approach करेगा तो जब ligand इनके along approach करेगा तो repulsions बढ़ेंगे या घटेंगे उसमें, बढ़ेंगे तो repulsions बढ़ेंगे तो repulsions बढ़ेंगे तो दो energy sets के अंदर split हो जाएगा high energy set को क्या बोलेंगे t e g और low energy set को t 2 g जो average energy center, बैरी center से जो energy का difference होता है इसकी तो होती है 0.6 times of delta हो और यह इसकी क्या हो जाएगी यह जो भी इसकी main energy होती है 0. minus 0.4 times of delta हो और यह delta पराबर होता है 10 dq तो 10 dq होता है तो उपर वाले को 6 dq भी बोल सकते है और नीचे वाले को क्या हो जाएगा 4 dq yes बोलो बेटा समझ में आया निया है देखो लिगेंट जब axis के अलोग अप्रोच कर रहे है तो dq square dash y square की तो क्या हो जाएगी energy dq square dash y square की energy rise होगी dz square की energy rise होगी तो उनकी energy average energy से ज्यादा होगी यह होगी अपने पास dxy d yz and dz x तो इनकी average energy क्या हो जाएगी इसके इंदर काम हो जाएगी यह जो इस्प्लिटिंग energy यह जो इस्प्लिटिंग एनर्जी डिपेंड करेगी अलग अलग जैसे इलिगेंट की energy value spectrochemicals series थे को क्या पो लेंगे arrangement of ligands on the basis of increasing or decreasing order of their CFSC values yes arrangement of ligands on the basis of their increasing or decreasing CFSC values को बोलते स्क्ट्रोगेमिकल शीरीज इसको लिखुआ ऐअ उपर लिख्यूए वहाँ से देख लोगे पेटर कोपी करोगे इसको मैं इसको इसमें यह कह सकते हैं कि अगर जो डिल्टा है डेल्टा ओ की स्मोल वैल्योगी डेल्टा ओस्मोल होगा तो हम यह कह सकते हैं कि वीक का इस स्ट्रॉंग्धू लिगेंट्स का इस स्ट्रॉंग फिल्टी एक हैं गृट्व इस इस यादर स्टंब पे इनरेक्शन्स ग्रीट करेंगे तुझ से समझें पटा है ओग इस एप बोलो इसकी value कैसे calculate करते हैं और यह ligand field strength के उपर कैसे कैसे effect पड़ेगी that we are going to discuss tomorrow okay इसमें कोई पूछना हो कोई doubt हो तो बता दो बेटा यह उसके जैसे ही होगी बस same इसके अंदर जो tetra-addle complexes में थोड़ी जी उल्टी हो जाएगी उल्टी कैसे होगी उसमें क्योंकि tetra-addle में ligand approach करेंगे in between the axis तो in between the axis approach करेंगे तो उनमें dxy, dyz cabin के energy जाता हो जाएगी कोई पूछना हो तो बता दो ठीक है फिर ओके थेंक्यों